सो फाइनली दोस्तों, यहाँ पर यूपी बीएड फॉर्म में जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं और उनसे त्रुटि हो चुकी है और वो करेक्शन करना चाहते हैं तो उनके लिए एक बड़ी खबर है। यहाँ पर करेक्शन डेट यहाँ पे सामने आ चुकी है। ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आएंगे तो यहाँ पर जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, इस हेल्पलाइन नंबर पर आकर के अगर आप इन तीन नंबर पर से किसी भी नंबर पर कॉल करते हैं तो इस नंबर पर आपसे जितनी भी अगर त्रुटियाँ हुई हैं, कोई भी गलती हुई है, उन सभी से रिलेटेड इशू से रिलेटेड अगर आप यहाँ पर समाधान चाहते हैं, तीन नंबरों पर कॉल करके डायरेक्टली हेल्पलाइन नंबर जो कि कंट्रोल रूम का है, इस पर जो है संपर्क करके जो है आप पूछताछ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो है बात की और यहाँ पर क्योंकि काफ़ी अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका फॉर्म में कुछ ना कुछ भरते समय गलती हो जाती है, तो ऐसे में अब अभ्यर्थी ये पूछ रहे हैं यहाँ पे कि जो हम क्या-क्या करेक्शन कर पाएंगे। तो डेट आपको बता दें दोस्तों कि 11 अप्रैल से जो है स्टार्ट होगा आप सभी के फॉर्म की करेक्शन की डेट, और जो इस बार इसकी लास्ट डेट बढ़ाई गई वो 5 अप्रैल तक बढ़ाई गई है। 5 अप्रैल तक आप बिना लेट फीस पेमेंट के जो है आप अपना फॉर्म भर पाएंगे। 5 अप्रैल के बाद अगर 10 अप्रैल तक आप भरते हैं तो यहाँ पर आपको लेट फीस के साथ इस फॉर्म को आप अप्लाई कर पाएंगे। एडमिट कार्ड जो जारी होने की तिथि है वो 13 अप्रैल है और यहाँ पर जो एग्ज़ाम डेट है वो 24 अप्रैल रखी गई है। यह भी एक जो है टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट रखी गई है, यानी कि ये आगे पीछे भी हो सकती है। तो दोस्तों आप बात करते हैं कि अगर आपसे कोई जो है यहाँ पर फॉर्म भरते वक्त गलती हो गई है तो आप इसमें जो है क्या-क्या संशोधन करने के हकदार रहेंगे। तो ऐसे में दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पर जो पीडीएफ जारी किया गया था उस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद तो जब उसे आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पे देखिए सब कुछ इसमें बता दिया गया है। अगर आपसे कोई गलती हो गई है, क्योंकि इसमें आप देख पाएंगे दोस्तों कि आ, आ, जो है ऐसी स्थिति में अभ्यर्थी परीक्षा फॉर्म भरने की अंतिम तिथि के पश्चात 4 दिनों के अंदर त्रुटियों का संशोधन कर सकेंगे। अभ्यर्थी पुनः संशोधित आवेदन पत्र जो है प्रिंट आउट की मूल प्रति, छाया प्रति, उसकी पंजीकरण संख्या भविष्य के संदर्भ हेतु अपने पास में जो प्रिंट आउट करके रख ली। आप देखिए यहाँ पे कि प्रविष्टियाँ जिनमें त्रुटि संशोधन किया जा सकता है, तो ये जो चीज़ें हैं इन्हीं में जैसे कि विषय में अगर आपने यहाँ पर आ, कोई गलती की है तो उसे आप चेंज कर पाएंगे, वर्ग में आप उसे चेंज कर पाएंगे। अगर आपका अपना जेंडर गलत हो गया तो जेंडर आप सिलेक्ट करके उसे आप सही कर पाएंगे। भारांक तथा परीक्षा केंद्र भी अगर यहाँ पर आपने जो आप सिलेक्ट किया है, अगर आप चाहते हैं कि हम दूसरा यहाँ पर जो अपना एग्जाम सेंटर सिलेक्ट कर ले तो आप एग्जाम सेंटर भी यहाँ पे दूसरा सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये जो है 4-5 चीज़ें आप जो है इसमें करेक्शन कर पाएंगे और करेक्शन की डेट स्टार्ट होगी 11 अप्रैल से। तो कितने दिनों तक करेक्शन चलेगा ये अभी फ़िलहाल साफ नहीं बताया गया है, लेकिन 11 अप्रैल से आप सभी की जो है यहाँ पर करेक्शन जो है स्टार्ट हो जाएगी।
और काफ़ी अभ्यर्थी ये कमेंट कर रहे हैं कि जिन लोगों का यहाँ पर पेमेंट कट चुका है और वहाँ स्टेटस में उनका पेमेंट फेल दिखाई दे रहा है तो उनका पैसा जो है रिफंड किस तरीके से होगा। तो यहाँ पर आपको बता दें दोस्तों, पहले ही ऑफिशियल वेबसाइट में देखिए बताया गया है, जो पीडीएफ जारी की गई थी। तो इसमें आप देख पाएंगे दोस्तों, अगर यदि किसी अभ्यर्थी के खाते से प्रवेश परीक्षा शुल्क की धनराशि कट जाती है किंतु लेन देन असफल होता है तो इस दशा में भुगतान की वापसी बैंक स्तर से भुगतान के मिलान के 24 घंटे के पश्चात संभव हो सकेगी। परामर्श दिया जाता है कि अभ्यर्थी के खाते से प्रवेश परीक्षा शुल्क भुगतान असफल होने की दशा में भुगतान का अगला प्रयास 24 घंटे के पश्चात ही करें। तो ऐसे स्थिति में आपको 24 से 48 घंटे वेट कर लेने हैं। अगर आपके पैसे रिफंड नहीं आते हैं तो आप दिए गए नंबरों पर कॉल करके उनसे संपर्क कर सकते हैं, काफ़ी जानकारी ले सकते हैं, उनसे पूछ भी सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों अगर 24 घंटे के अंदर आपकी वो पेमेंट जो कि सक्सेस नहीं उसमें दिखाई दे रही है, फेल दिखाई दे रहा है, वो वापस आपके बैंक खाते में आ चुका है, तो आप फिर से पेमेंट जरूर कीजिएगा। अगर पेमेंट आपका नहीं आता है, जो कट चुका है, तो फिर से पेमेंट मत कीजिएगा। आप लोग डायरेक्ट वेबसाइट को विजिट कीजिएगा। यहाँ पे जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, इस हेल्पलाइन नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिएगा। उन्हें जो है अपने जो रेफरेंस आईडी नंबर आपको मिला होगा, ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह मिला होगा, उन आईडी को बताइएगा तो आपको यहाँ पे इस समस्या से निजात मिल जाएगी।